नमस्कार, Indian News में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रीति विश्वास। आइए जानते हैं आज का दिन आपके लिए कैसा होगा। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में कुल बारह राशियों का वर्णन किया गया है। हर राशि का स्वामी ग्रह होता है। ग्रह नक्षत्रों की चाल से राशिफल का आकलन किया जाता है। 17 मई 2023 को बुधवार है। बुधवार का दिन भगवान गणेश को समर्पित होता है। इस दिन विधि विधान से भगवान गणेश की पूजा अर्चना की जाती है। आइए जानते हैं आज के दिन किन राशि वालों को होगा लाभ और किन राशि वालों को रहना होगा सावधान। मेष राशि, कारोबार में परिश्रम अधिक रहेगा, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें, रहन सहन भी कष्टमय हो सकता है। नौकरी में स्थान परिवर्तन की संभावना बन रही है। आत्मविश्वास भरपूर रहेगा। कार्यक्षेत्र में तरक्की के मार्ग प्रशस्त होंगे। वाहन सुख की प्राप्ति होगी। वृषभ राशि, मानसिक शांति रहेगी, बातचीत में संयत रहें। नौकरी में कार्यक्षेत्र में परिवर्तन की संभावना बन रही है। किसी दूसरे स्थान पर जाना हो सकता है। क्षणे रुष्टा क्षणे तुष्टा की मन स्थिति रहेगी। नौकरी में अतिरिक्त ज़िम्मेदारी भी मिल सकती है। तरक्की के अवसर भी मिलेंगे। मिथुन राशि, नौकरी में अवसरों का सहयोग मिलेगा, परंतु कार्य क्षेत्र में कठिनाइयाँ आ सकती हैं। सेहत का ध्यान रखें, आत्मसंयत रहें, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कार्य क्षेत्र में स्थान परिवर्तन की संभावना बन रही है, जिससे मानसिक शांति के लिए प्रयास करना होगा। कर्क राशि, आत्मविश्वास में कमी हो सकती है, मन परेशान भी हो सकता है। किसी राजनेता से भेंट हो सकती है। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, भागदौड़ अधिक हो सकती है। खर्चों की अधिकता से चिंतित रहेंगे। शैक्षिक कार्यों पर ध्यान रखें, परिवार का सहयोग मिलेगा। कारोबार की स्थिति संतोषजनक रहेगी। सिंह राशि, वाणी में मधुरता रहेगी, कारोबार में सुधार होगा, आय में बढ़ोतरी के योग बन रहे हैं। कुटुंब परिवार में मान सम्मान बढ़ेगा। अफसरों से बातचीत में संतुलन बनाकर रखें। नौकरी में कोई अतिरिक्त ज़िम्मेदारी मिल सकती है। आत्मसंयत रहें, कार्य क्षेत्र में वृद्धि संभव है। कन्या राशि, मन प्रसन्न रहेगा, आत्मविश्वास भरपूर रहेगा, परंतु बातचीत में संयत रहें। कुटुंब की किसी बुज़ुर्ग महिला से धन की प्राप्ति हो सकती है। कारोबार से धन लाभ होगा। क्षणे रुष्टा क्षणे तुष्टा की मन स्थिति रहेगी। परिवार का साथ रहेगा। आय के नए स्रोत भी बन सकते हैं। तुला राशि, आत्मविश्वास तो भरपूर हो सकता है, परंतु मन परेशान हो सकता है। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कारोबार में खर्च बढ़ सकते हैं। किसी मित्र से धन मिल सकता है। धैर्यशीलता बनाए रखें। संपत्ति में वृद्धि हो सकती है। क्रोध के अतिरेक से बचें। वृश्चिक राशि, आत्मसंयत रहें, क्रोध एवं आवेश के अतिरेक से बचें। परिवार में धार्मिक कार्य हो सकते हैं। वस्त्र उपहार में मिल सकते हैं। परिवार में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। कारोबार में भी वृद्धि होगी। कुटुंब परिवार में धार्मिक कार्य होंगे। मित्रों का सहयोग मिलेगा।
धनु राशि, मन अशांत रहेगा, शैक्षिक कार्यों के सुखद परिणाम मिलेंगे, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, कारोबार का विस्तार हो सकता है, पिता का सहयोग मिल सकता है, आत्मविश्वास से लबरेज रहेंगे, शासन सत्ता का भी सहयोग मिलेगा, परिवार के साथ यात्रा पर जाना हो सकता है। मकर राशि, आशा निराशा के भाव मन में हो सकते हैं, कारोबार में परिवर्तन के साथ वृद्धि के योग भी बन रहे हैं, मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, परंतु रहन सहन अव्यवस्थित हो सकता है। संयत रहें, व्यर्थ के वाद विवाद से बचें। नौकरी में कार्य क्षेत्र में परिवर्तन हो सकता है, खान पान में सतर्कता बरतें। कुंभ राशि, नौकरी में परिवर्तन के साथ तरक्की के योग बन रहे हैं, किसी दूसरे स्थान पर परिवार से दूर रहना पड़ सकता है, खर्चों में भी वृद्धि होगी। नौकरी में कार्यभार में वृद्धि हो सकती है, परिश्रम अधिक करना होगा। लेखन आदि बौद्धिक कार्यों में व्यस्तता बढ़ सकती है, किसी संपत्ति से धन प्राप्ति हो सकती है। मीन राशि, आत्मविश्वास भरपूर रहेगा, शैक्षिक या बौद्धिक कार्यों में मान सम्मान की प्राप्ति हो सकती है। नौकरी में तरक्की के अवसर मिल सकते हैं, क्षणे रुष्टा क्षणे तुष्टा की मनस्थिति रहेगी। संतान सुख में वृद्धि होगी, पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा, आय में वृद्धि होगी, आत्मसंयत रहे। आइए अब जानते हैं आज की अंक राशि, किन तारीखों में जन्मे लोगों को 17 मई को मिलेगा शुभ समाचार और बनेगा धन लाभ का प्रबल योग। ज्योतिष शास्त्र की तरह अंक ज्योतिष से भी जातक के भविष्य, स्वभाव और व्यक्तित्व का पता लगता है। जिस तरह हर नाम के अनुसार राशि होती है, उसी तरह हर नंबर के अनुसार अंक ज्योतिष में नंबर होते हैं। अंक शास्त्र के अनुसार अपने नंबर निकालने के लिए आप अपनी जन्मतिथि, महीने और वर्ष को इकाई अंक तक जोड़ें और तब जो संख्या आएगी वही आपका भाग्यांक होगा। उदाहरण के तौर पर महीने के 2, 11 और 20 तारीख में जन्मे लोगों का मूलांक 2 होगा। अब जानेंगे कैसा रहेगा आज आपका दिन। अंक एक, सरकारी कार्यों में बाधा आ सकती है। यदि आप राजनीति में सक्रिय हैं तो जल्द ही अच्छी खबर मिल सकती है। आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मेहनत को सराहा जाएगा। पढ़ाई के क्षेत्र में अगर खर्चा करना पड़े तो जरूरत के हिसाब से खर्च करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे। अंक दो, पैसे कमाने के नए जरिए बनेंगे। व्यापार में आपको लाभ हो सकता है। शेयर, सट्टे या म्यूचुअल फंड में आप निवेश कर सकते हैं। जो भी जातक आपके कार्यों में विघ्न डाल रहे थे उनकी हार तय है। शुभ अंक 24, शुभ रंग क्रीम। अंक तीन, बिना बात की बातों पर बिना ध्यान दिए आगे बढ़ते रहें। आलस्य के कारण आपका दिन बेकार जा सकता है। व्यावसायिक कार्यों में जागरूकता के कारण आपको फायदा हो सकता है। नौकरी में ट्रांसफर के योग बनते नजर आ रहे हैं। शुभ अंक 21, शुभ रंग पीला। अंक चार, आर्थिक स्थिति में धीरे धीरे सुधार आएगा। विवाह के योग बनते नजर आ रहे हैं। अगर विदेश में कार्य या विवाह करने की इच्छा है तो प्लानिंग कर सकते हैं। पड़ोसियों और मित्रों के साथ झमेला हो सकता है, सावधानी बरतें। शुभ अंक पंद्रह, शुभ रंग भूरा।
अंक पांच, किसी भी नए प्रकार के कार्य के लिए आज का दिन शुभ नहीं है। दफ्तर में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज हिम्मत, सही निर्णय और नियंत्रण गति में सुधार लाने की जरूरत है। शुभ अंक दो, शुभ रंग नारंगी। अंक छह, आज आप ऊर्जा और जोश से भरपूर रहेंगे, खुद को स्वस्थ और फिट पाएंगे। धार्मिक यात्रा पर जाने का कार्यक्रम बन सकता है। पति पत्नी में तनाव हो सकता है। पुत्र से कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। शुभ अंक चौबीस, शुभ रंग हरा। अंक सात, अगर आप छुट्टी पर जाना चाहते हैं तो आपकी मनोकामना पूरी होगी। आपकी व्यापारिक कमिटमेंट का ध्यान रखना आपके लिए जरूरी है, अन्यथा आपको आर्थिक हानि हो सकती है। अचानक कोई आपके घर आ सकता है, जिस कारण आपकी शाम की प्लानिंग चौपट भी हो सकती है। शुभ अंक अठारह, शुभ रंग सुनहरा। अंक आठ, छात्र वर्ग किसी कोर्स या प्रतियोगिता में दाखिला ले सकते हैं। sports से जुड़े जातकों का परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। अपनी आदतों और वाणी को कंट्रोल में रखें, नहीं तो आपको हानि हो सकती है। शुभ अंक चार, शुभ रंग लेमन। अंक नौ, विपरीत लिंग की तरफ आप आकर्षित होंगे। दोस्ती का हाथ बढ़ा सकते हैं। सरकारी नौकरी के लिए फोन कॉल आ सकती है। पारिवारिक अड़चने आपका मूड ऑफ भी कर सकती हैं। किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। शुभ अंक पंद्रह, शुभ रंग काला। आइए अब जानते हैं आज का पंचांग। हिंदू पंचांग के अनुसार मई सत्रह 2023 बुधवार ज्येष्ठ माह की कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि है। सूर्य और चंद्रमा का समय सूर्योदय सुबह पांच बजकर उनचास मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर संतावन मिनट पर। चंद्रोदय सत्रह मई सुबह चार बजे, चंद्रास्त सत्रह मई शाम चार बजकर पचपन मिनट पर। तिथि कृष्ण पक्ष त्रयोदशी सोलह मई रात ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से सत्रह मई रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट तक। कृष्ण पक्ष चतुर्दशी सत्रह मई रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट से अठारह मई रात नौ बजकर तिरालीस मिनट तक। नक्षत्र रेवती सोलह मई सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट से सत्रह मई सुबह सात बजकर उनचालीस मिनट तक। अश्विनी सत्रह मई सुबह सात बजकर उनचास मिनट से अठारह मई सुबह सात बजकर बाईस मिनट तक। करणगर सोलह मई रात ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से सत्रह मई सुबह ग्यारह बजे तक। वणिज सत्रह मई सुबह ग्यारह बजे से सत्रह मई रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट तक। विष्टि सत्रह मई रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट से अठारह मई सुबह दस बजकर तीन मिनट तक। योग आयुष्मान सोलह मई रात ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से सत्रह मई रात नौ बजकर सत्रह मिनट तक। सौभाग्य सत्रह मई रात नौ बजकर सत्रह मिनट से अठारह मई शाम सात बजकर सैंतीस मिनट तक। अशुभ काल राहु दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से दोपहर दो बजकर दो मिनट तक। यमगंड सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट से सुबह नौ बजकर छह मिनट तक। कुलिक सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक। दुर्मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक। वर्ज्यम रात तीन बजकर पच्चीस मिनट से सुबह पांच बजे तक।
शुभ काल अमृत काल दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर एक बजकर पचास मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर तेरह मिनट से सुबह पांच बजकर एक मिनट तक। ये तो थी आज की राशिफल, अंक राशि और पंचांग। कल फिर मिलेंगे Indian News में आपके भाग्य के बदलते सितारों की दशा को लेकर हमारे विशेष कार्यक्रम राशिफल में। तब तक के लिए नमस्कार।